मैं मंगल करन वीतराग विज्ञान। नमो ताही जाते भये। अरिहंतादि महान। जो विद्यादि सागर सुधी, जो विद्यादि सागर सुधी, गुरु है हितैषी। शुद्धात्म में निरत नित्य हितोपदेशी। वे पाप ग्रीष्म ऋतु में जल है सयाने। पूजूं उन्हें सतत केवल ज्ञान पाने। पूजूं उन्हें सतत केवल ज्ञान पाने। अहिंसा परमो धर्म की परम पूज्य आचार्य भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की, समस्त मुनि संघ की, बन्ना जी के अस्यकारी अजितनाथ भगवान की जय। बंधु, एक पुराना और बहुत गंभीर कथानक सुन करके, गहराई से समझ करके शरीर का रोमांच खड़ा हो जाता है। ऐसी यथार्थ में घटी हुई घटना बंधु आज आपके सामने रखने का प्रयास। मालव देश के उज्जैनी नगर में राजा विश्वसेन राज्य करते थे। जैसा नाम वैसा गुण। विश्वसेन की पूरे विश्व में प्रसिद्धि थी। उनके उस उज्जैनी नगर पे एक सुदत्त नाम का व्यक्ति रहता था। वणिक पुत्र करीब 16 करोड़ स्वर्ण मुद्राओं का वह स्वामी था। 16 करोड़ स्वर्ण मुद्राएँ बहुत होती हैं। उन स्वर्ण मुद्राओं का स्वामी होने के बावजूद अच्छे अच्छे गुरुओं का वहां पर संबंध होने के बावजूद कब परिस्थितियां बिगड़ जाएं, कब व्यक्ति बदल जाए, कहां नहीं जा सकता। सोलह करोड़ स्वर्ण मुद्राओं को स्वामी होने के बाद, अच्छी सुशील पत्नी घर के अंदर होने के बाद मनुष्य कुछ ऐसी गलतियां कर बैठता है जिनका इतिहास उपहास उड़ाता है। सुदत्तवर सेठ ने, सुदत्त सेठ ने उज्जैनी नगर में रहने वाली बसंत तिलका, जो कि एक वैश्या थी, वैश्या का काम वही है जो आप समझते हैं। उस वैश्या का जब वो नगर में मार्ग में भ्रमण करते हुए निकलती थी, लोगों को उसमें एक सती स्त्री दिखाई देती थी। सती स्त्री चेहरे से, चरित्र से वैश्या। कितनी कंट्रोवर्सी है इस दुनिया में। दिखने वाले चेहरे पर अगर सही छाप दिखाई दे रही होती तो दुनिया के कितने लोग बच गए होते। लेकिन वह वैश्या जब नगर में भ्रमण करती, पैदल चलती या फिर अपनी गाड़ी वाहन इत्यादि से निकलती, तो लोगों में उसमें देवी के दर्शन हुआ करते। इतनी पवित्रता उसके चेहरे से दिखाई देती, उतनी ही कुटिलता उसके मन मस्तिष्क पे हावी थी। उस बसंत तिलका वैश्या को सुदत्तवर सेठ ने अपने घर के अंदर रख लिया। पैसे के बल पे अच्छी अच्छी स्त्रियां बड़े बड़े पुरुषों का दास हो जाती हैं। आपने देखा भी होगा, किसी की स्त्री है, किसी बड़े आदमी ने अगर अपने साथ रख ली तो वो खुशी खुशी आशीर्वाद दे देता है कि दोनों का वैवाहिक जीवन अच्छे से बना रहे, हम जैसे हैं हम वैसे हैं। क्योंकि ताकतवर लोगों से लड़ा नहीं जाता, इतिहास गवाह है। उस बसंत तिलका सेना, बसंत तिलका वैश्या से जब सुदत्त सेठ का संबंध हुआ तो उससे बसंत तिलका सेना के गर्भ में संतानें आ गईं। जब संतानें धीरे धीरे बड़ी हो रही थी, संतानों के साथ साथ बसंत तिलका का पाप भी धीरे धीरे बड़ा हो रहा था। उसके पूरे शरीर में सोराइसिस जैसी बीमारी के लक्षण दिखाई देने लगे। खुजली बहुत शरीर में होती थी, रक्त का थोड़ा थोड़ा प्रवाह उसके शरीर से दिखाई देने लगा, निरंतर खांसी चलने लगी। रात में जब वो खांसती थी तो सुदत्त सेठ की रात की नींद हराम हो गई। सुदत्त सेठ को लगा कि इस वैश्या को ला करके मैंने गलती करी, और निरंतर उसकी ज्वर, खांसी, खाज के कारण सुदत्त सेठ ने उस वैश्या को घर से बाहर निकाल दिया।
संबंध करोगे, संबंध होने के बाद संतान गर्भ में, चूंकि अब वैश्या है, पत्नी तो है नहीं, तो क्या करेंगे, बाहर निकाल दिया। वो वैश्या वापिस अपने माँ के यहाँ घर पे आ गई। बसंत सेना के पास आकर के बसंत तिलका बोलती है अपनी माँ से कि माँ, मेरे पेट में गर्भ है और पता नहीं कैसी ये पापमयी संतानें हैं कि जिसके कारण मुझे सुदत्त सेठ ने छोड़ दिया। जब आदमी को अपनी यथार्थ स्थिति का ज्ञान नहीं होता तो वह अपने सिर का पाप किसी और के सिर पे धर करके ऋण मुक्त होना चाहता है। कभी भी व्यक्ति नहीं कहता कि हमसे गलती हो गई, तुमने ऐसा कर दिया था इसलिए हमारे साथ ऐसा हो गया। जितने भी फेलियर्स होते हैं वो सारे के सारे फेलियर्स लाइफ में दूसरे कोई एक्सक्यूज खड़े करके और अपने आप को फ्री करना चाहते हैं। वो उस समय मुझे बुखार आ गया इसलिए मेरे मार्क्स कम आए, अरे उस तो कोरोना लग गया था इस चक्कर में हमारा धंधा चौपट हो गया, वो तो बड़े पिताजी शांत हो गए इसलिए हमारे घर की पूरी अर्थव्यवस्था बिगड़ गई, अब क्या बताएं महाराज बहुत तकलीफ है। ये छोटे-छोटे फालतू के एक्सक्यूज दे करके जब आप अपने कर्तव्य से, अपने पुरुषार्थ से मुंह मोड़ते हैं और जब हानि आती है तो ढीकरा किसी और के सिर पर फोड़ना <laughs> चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमने कुछ नहीं किया है, जो भी किया है इन सब के कारण हो गया। यही हाल उस बसंत सेना का हुआ, बसंत तिलका का। बसंत तिलका अपनी माँ बसंत सेना से कहती है कि माँ, ये संतान जो मेरे गर्भ में है इसके कारण सुदत्त ने मुझे छोड़ दिया है, अब मैं भी संतानों को छोड़ दूंगी, लेकिन अभी मार नहीं सकती क्योंकि गर्भ उस स्थिति पे आ गया है कि उसको मारने पर मेरी भी जान को खतरा हो सकता है। इस स्थिति पर बसंत तिलका ने अपनी मां के घर में उस वैश्यालय के अंदर दो बहुत सुंदर दिखने वाली संतानों को जन्म दिया। एक संतान, पहली संतान कन्या हुई, कन्या का नाम कमला रखा, और दूसरी संतान एक पुत्र के रूप में सामने आई और पुत्र का नाम धनदेव रखा। रत्न कंबल में लपेट करके बहुत अच्छे से प्यार करके और अपनी घृणा को सार्थक करने के लिए बसंत तिलका ने कमला नाम की छोटी सी बच्ची को नाम रख के रत्न कंबल में लपेट करके दक्षिण दिशा में एक गली पे यूं ही छोड़ दिया। बंधु, कहीं सुना था कि माता कभी कुमाता नहीं होती, लेकिन कहीं-कहीं देखने में आ जाता है बंधु। जब माँ अपने बच्चे का सौदा करती है, जब माँ अपने बच्चे को छोड़ देती है, अनाथालय ऐसे बच्चों से बहुत ज़्यादा भरे हुए हैं। आप कभी अनाथालय में जाकर के देखिएगा, जहाँ पता चलेगा कि पता ही नहीं चलता है कि कौन माँ है कौन पिता है, बस संतान सामने दिखाई देती है।
और फॉरेन में तो इसका जबरदस्त कल्चर है। लिव इन रिलेशनशिप होने के बाद जब आपके जीवन में वैवाहिक संबंध नहीं होते हैं, आप लिव रिलेशन में रहते हैं और रहते रहते जब आपके घर के अंदर संतानें आती हैं तो विदेशों में जितने भी फादर हैं, सिस्टर हैं, मदर्स हैं, घर में तो मिलते नहीं हैं, तो चर्चों में फादर्स को, सिस्टर्स को, मदर्स को ढूंढना पड़ता है। और कॉन्वेंट स्कूल का जन्म ही इसलिए हुआ है कि जहां पर अनाथ संतानों को पढ़ा करके एक सभ्य शिक्षित नागरिक बनाया जा सके और उनके माता और पिता का दायित्व निर्वहन करने के लिए वहां पे कुछ सेवक नियुक्त कर दिए जाते हैं, जिनको आप फादर्स, सिस्टर्स या मदर्स के नाम से जानते हैं। बंधु, ये जीवन की विदेशों का कल्चर है। धीरे-धीरे इंडियन गवर्नमेंट्स ने भी बहुत सारी चीज़ों को लीगल कर दिया। लीगल करने के कारण वो भी हमारे यहाँ धीरे-धीरे लाइफ रूटीन में शामिल होते जा रही हैं। आप बम्बई में जाएंगे, आप मद्रास में जाएंगे, आप बड़े-बड़े शहरों में जाएंगे, जहाँ आपके नगर से छोटे-छोटे जगहों से निकले हुए बच्चे जब बड़े-बड़े सिटियों में रह करके पढ़ते हैं, पाँच साल, छः साल, सात साल, आपको पता ही नहीं चलता कि बच्चा पीजी में रह रहा है कि किसी के साथ लिव रिलेशन में रह रहा है। वो जो दिखाते हैं हम देख लेते हैं, वो जो मनाते हैं हम मान जाते हैं। बगल के पड़ोसी में घर रहता है फैमिली, जब फैमिली मेंबर्स का फ़ोन आता है तो बच्ची सारा आराम से पड़ोसी घर में जाकर के बैठ जाती है और वहीं से बात करती है, सारी फैमिली दिखती है, वापस लौट करके अपने कमरे में आ जाती है। क्या जीवन की विडंबना है। उधर जैसे ही बसंत तिलका ने अपनी छोटी सी फूल सी कोमल कन्या कमला को रत्न कम्बल में लपेट करके और दक्षिण दिशा में छोड़ दिया। वहां से एक व्यापारी निकल रहा था। वह व्यापारी उस अनजान अनाथ कन्या को मार्ग में पड़ी हुई जान करके उठा करके ले गया और वहां से वो प्रयाग ले गया। प्रयाग मतलब आज का इलाहाबाद। इधर बसंत तिलका के मन में वो बात बैठी थी कि उसको लग रहा था कि इस संतानों के कारण सुदत्त ने मुझे छोड़ दिया। बसंत तिलका बसंत तिलका ने अपना वो जो पुत्र था उसको भी रत्न कंबल में लपेट करके उत्तर दिशा में एक स्थान पर छोड़ दिया। वहां से भी कोई श्रेष्ठी निकले, उन्होंने देखा कि संतान रास्ते में मार्ग में पड़ी हुई है और कोई इसका पतियार देखने देखने वाला नहीं है। वो उसको उठा करके अयोध्या ले गया। <clears throat> इलाहाबाद और अयोध्या के बीच में कितना अंतर है आप खुद देख लीजिए। आपको भौगोलिक स्थितियों में पता चलेगा कि बहुत कम डिस्टेंस पे इलाहाबाद और अयोध्या आमने सामने खड़े हुए हैं। एक, एक ही माँ के दो संतानें, एक इलाहाबाद पहुंच गई जिसको आज का प्रयागराज कहते हैं, और दूसरी भगवान राम की जन्मभूमि अयोध्या पहुंच गई।
कालांतर में बसंत तिलका अपने आप को संभालती हुई बढ़ रही थी। ये बच्चे भी यौवन अवस्था को प्राप्त हो रहे थे और दैव का ऐसा संयोग बना कि उस धनदेव में और इस कमला का आपस में वैवाहिक संबंध हो गया। सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी ये खड़ी हो गई कि ना जानते हुए कि हमको तो पता है नहीं, लेकिन अनाथालयों में से बटने वाले जो बच्चे होते हैं, कई बार एक ही माता-पिता की संतान होने के बाद इनमें आपसी संबंध बन जाते हैं। जो जैन भारतीय संस्कृति में तो बिल्कुल वर्ज है कि भाई बहन में संबंध नहीं होते, लेकिन इतिहास की एक पौराणिक ऐसी कथा है जो कहती है कि धनदेव और कमला में आपस में वैवाहिक संबंध हो गए। दोनों एक दूसरे के साथ राजी खुशी के साथ अपना जीवन यापन कर रहे थे कि धनदेव जो बसंत तिलका का पुत्र था, वो एक दिन किसी व्यापार के संबंध से उज्जैनी नगरी में आया। उज्जैनी नगरी में आया और कुछ पुराने संस्कार, कुछ संगति बिगाड़ देती है बंधुओं। धनदेव की भी कुछ ऐसी संगति थी कि उसको भी इधर उधर पराई स्त्रियों को देखने का, सुनने का, समझने का शौक चढ़ा हुआ था। और आज भी ऐसा होता है। आज भी जब संपन्न प्रतिष्ठित शहरों के अच्छे दिखने वाले व्यापारी लोग जब किसी दूसरे शहर में माल खरीदने जाते हैं, आज भी ऐसा होता है बंधुओं, चाहे वो किसी भी शहर का आदमी हो, नाम लेता हूं तो बदनामी हो जाती है, लोग बुराई करते हैं, नाम तो नहीं लेता, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि जितने भी व्यापारी फील्ड के आदमी हैं, इसमें से 60, 70, 80% तक के लोग इतने बेईमान हैं, आपके घर का पति भी इतना बेईमान है कि व्यापार के नाम से किसी दूसरे शहर में जाता है, 4 घंटे व्यापार करता है, 1 घंटे रेड लाइट एरिया में गुजारता है, उसके बाद खाता है, पीता है, ट्रेन पकड़ता है और सुबेरे आकर के अपने घर में फिर बढ़िया धार्मिक बन के अरहंतो भगवंत इंद्र महिता सिद्धा सिद्धीश्वरा आचार्य जिन शासनोन्नति करणा पूज्या उपाध्याय का पढ़ते हुए अपने कार्यों में लग जाते हैं। ये पति घर के अंदर जब भी पति घर के से बाहर निकलते हैं, ये बड़े-बड़े शहरों में, कहीं कलकत्ता जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है। कलकत्ता जहां पर रेड लाइट एरिया में 10,000 वर्कर्स हैं जो रेड लाइट एरिया में अपना ये सब सौदेबाजी करते हैं। दुनिया भर के प्रतिष्ठित लोग जब कलकत्ता में खरीदनी जाते, खरीदी करने जाते हैं, 6 घंटे काम निपटाते हैं, एक डेढ़ घंटे नियम से रेड लाइट एरिया जाते हैं, उसके बाद अपनी ट्रेन पकड़ते हैं रात को 12 बजे और सुबह 6 बजे आपके घर के अंदर कोई माधुरी को समझा रहा रहता है, कोई मंजू को समझा रहा रहता है, मंजू हम आ गए हैं, मालिनी हम आ गए हैं, अब हमारी व्यवस्था कर दो। पत्नी समझती है हमारा पति सिर्फ हमारा है, पति समझता है कि बाहर जाने पर किस किस तरीके के हम पाप करके आते हैं।
धनदेव अपने उस अयोध्या से उठ करके उज्जैनी नगरी में जब व्यापार के निमित्त से आया तो धनदेव यहाँ पर आकर के बसंत तिलका के वैश्यालय में प्रवेश कर गया। बसंत तिलका के वैश्यालय में प्रवेश किया, 20 साल गुजर गए उसके जन्म को, लेकिन बसंत तिलका अपने रूप यौवन से वैसे ही दिखाई देती थी जैसे वो पहले दिखाई देती थी। जब देखा कि बसंत तिलका बिल्कुल वैसे ही रूपवती दिखाई देती हैं, कुछ स्त्रियां ऐसी होती हैं जो मेकअप के माध्यम से, दूसरी चीजों के माध्यम से अपने आप को इतना मेंटेन करके रखती हैं कि उनके चेहरे पर उनकी उम्र का पता ही नहीं चलता। कोई एक एक्ट्रेस भी है बंधुओं, 60 70 75 साल की होने को आई, उसके चेहरे से पता ही नहीं चलता कि वो 75 साल की लेडी हो गई है। आप सब जानते होंगे, मैं नाम नहीं कहना चाहता हूं, है ना, समझते तो आप सब कुछ हैं, बहुत समझदार हैं क्योंकि आप। तो ऐसे ही बसंत तिलका थी। धनदेव बड़ा हो गया और वैश्यालय में पहुंचा बसंत तिलका के पास। बसंत तिलका को देख करके धनदेव का मन डोल गया। प्रकृति जानती है कि ये उसकी माँ है, और बसंत तिलका को देख करके पुत्र का मन डोला और पुत्र के बसंत तिलका के साथ शारीरिक संबंध हो गए। कितना विचित्र लगता है कि पुत्र मां के साथ संबंध बना बैठा, और दोनों के संबंध बनने से बसंत तिलका के गर्भ में एक संतान आ गई जिसका नाम वरुण रखा गया। वो वरुण धीरे धीरे मां के गर्भ में बड़ा होता होता होता, और जब इस धरती पर बर्थडे उसका मनाया गया, पलंग पर लेटा हुआ था, धनदेव वापस अपनी स्त्री कमला के पास पहुंचा। उसको तो पता ही नहीं कि हमारे एक दिन दो दिन के संयोग से और इस तरीके की संतान उस बसंत तिलका के गर्भ में आ गई है। और बसंत तिलका गर्भ को पोषित करते हुए 9 माह के बाद बसंत तिलका ने पुनः एक स्वस्थ संतान वरुण को जन्म दिया और उसको पालने पर झुला रही थी। इधर धनदेव की जो पत्नी है कमला जिसका नाम था, जो प्रकृति से उसकी बहन लगती थी, वो और संबंधों से पत्नी, वो कमला एक दिन मंदिर के सामने से निकल रही थी तो मुनि सुदत्त के पास पहुंच करके पूछती है कि भगवान, सुना है आपके पास अवधि ज्ञान है, आप मेरा पूर्व भव बता दीजिए कि मैं पहले क्या थी।
तब वह मुनि महाराज जो है उस कमला को बताते हैं कि इसी उज्जैनी नगरी पे एक सोम शर्मा नाम कर का एक व्यक्ति रहा करता था। उसकी पत्नी काश्यपी थी और काश्यपी और सोम शर्मा से दो पुत्र पैदा हुए। एक पुत्र का नाम अग्निभूति और दूसरे पुत्र का नाम जो है वायुभूति था। ये दोनों पुत्र जब अपनी विद्या का अध्ययन करके किसी अन्य नगर से वापस आ रहे थे, इन दोनों पुत्रों ने रास्ते में दो मुनि महाराज और दो आरिकाओं को देखा। दो मुनि महाराज और दो आरिकाएँ जो थीं वो आपस में पिता पुत्र के संबंध वाले थे। मतलब दो जोड़े थे कि हमारे पिताजी और हमारी माँ ने भी आरिका दीक्षा और मुनि दीक्षा ले ली और हम दोनों ने भी आरिका दीक्षा और मुनि दीक्षा ले ली। तो दो जोड़ों की आपस में चार लोगों के मिल करके दो आरिकाएँ और दो मुनि, एक वृद्ध आरिका, एक वृद्ध मुनि, एक जवान आरिका और एक जवान मुनि। इन चारों का संग का विहार हो रहा था। आपस में पिता पुत्र मुनि महाराज और आरिका बन के जीवन यापन कर रहे थे, अपने मार्ग में साधनारत थे कि यहाँ से सामने से वो दोनों अग्निभूति और वायुभूति ये दोनों पुत्र आए। उस समय वो वृद्ध आरिका जो थी वो अपने जवान पुत्र जिनका नाम जिनदत्त मुनि था उनसे उनकी कुशल क्षेम पूछ रही थी, मुनि महाराज आपका आहार तो अच्छे से हुआ, आप स्वस्थ तो हैं, आपको किसी चीज की आवश्यकता तो नहीं है। और वही हुआ कि वो जो जवान स्त्री थी वो वृद्ध पुरुष जिनभद्र मुनि से पूछती है, वो जवान आरिका कि मुनि महाराज आपका स्वास्थ्य तो ठीक है, आपको कोई अनुकूलता है कि नहीं है, आपको कोई प्रतिकूलता हो तो मैं आपके लिए कुछ व्यवस्था कर दूं। तो ये अग्निभूति और मरुभूति वायुभूति जो ये दोनों पुत्र थे, ये दोनों पुत्र आपस में हंसने लगे और कहते हैं क्या कंट्रोवर्सी है, क्या विधाता का जोड़ा मिलाया है कि जवान पुरुष की वृद्ध स्त्री है और वृद्ध पुरुष की जवान स्त्री है। जब ये कंट्रोवर्सी ऐसे तरीके के मुनि और आरिका का चारों का मजाक उड़ा दिया, उस मजाक के फलस्वरूप वह जो वायुभूति था वो वायुभूति वहाँ से मर करके तुम कमला नाम की स्त्री इस जन्म में हुए हो। और वो जो तुम्हारा भाई था वो भाई वहाँ से मर करके यहाँ पर आकर के और तुम्हारा पति धनदेव बना है। और साथ ही साथ इतना ही नहीं, तुम्हारी माँ का चाल चलन उस समय ठीक नहीं था। वो माँ मर करके अभी बसंत तिलका का वरुण नाम का पुत्र हुई है।
और तुम्हारे पिता स्वयं बसंत तिलका की पर्याय पे बैठे हुए हैं। जब कमला ने ये बात सुनी कि मैं जो हूँ वो पूर्व जन्म में वायुभूति थी, मेरा जो पति इस जन्म का है वो पूर्व जन्म में मेरा भाई अग्निभूति था, मेरे पिता जो थे वो बसंत तिलका वैश्या बन करके आज इस भाव में जी रहे हैं। जो लोग पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं, जिन ग्रंथों में और जिन संप्रदायों में पुनर्जन्म की मान्यता है, उनको मेरी बात बहुत अच्छे से समझ में आ रही है। और कहा कि वह जो मेरा, मेरी माँ थी, वो मेरी माँ मर करके अभी वरुण नाम का पुत्र बसंत तिलका से हुई है। जब ये बात मुनि महाराज ने उस कमला को समझाई, कमला को मुनि महाराज की बात सुनकर के जाति स्मरण हो गया। जाति स्मरण हो गया। पूर्व भव के सारे रिश्ते उसकी आंख में बिल्कुल दर्पण तल साफ सुथरे दिखाई देने लगे। वैराग्य की इस तरीके से उपेक्षा और उपहास करने पर किस तरीके का कर्मबंध होता है, ये कमला को साफ-साफ दिखाई दे रहा था। साफ-साफ दिखाई दे रहा था जब कमला को मुनि महाराज ने बताया कि तुम्हारा पति और तुम बसंत तिलका की ही संतानें हो, और बसंत तिलका ने तुम दोनों को फेंक दिया, एक को इधर एक को उधर, और आपस में आज तुम्हारे पति और पत्नी जैसे संबंध बन गए। इन सारे संबंधों को सुनकर के उस कमला के मन के अंदर जो है एक विचित्र प्रकार का भय पैदा हो गया। वो सोचने लगी कि कहां फंस गए, एक साधु की निंदा करके, एक मुनि की निंदा करके, एक मुनि के ऊपर आरोप लगा करके, उसका उपहास करके। आज भी नगर में जब कोई आर्यिका निकलती है, जब कोई मुनि निकलता है, रास्ता चलता व्यक्ति दिगंबर मुनि महाराज को देख करके घृणा से कभी थूक देते हैं, कभी उनके बारे में कुछ कह देते हैं, कुछ गलत सोच लेते हैं। कैसा कर्म का बंद करते हैं, ये तो सिर्फ सर्वज्ञ जानता है। <clears throat> कमला का हृदय कांप गया। कांपते हुए उसको लगा कि मैं क्या ना करूं, कहां चली जाऊं, जो मेरा भाई था वो मेरा पति होकर के सामने खड़ा हो गया, और <clears throat> मेरे भाई के, मेरे पति के मेरी ही मां से अनैतिक संबंध हो गए, उससे संतान की प्राप्ति भी हो गई। अगर आपके घर में कभी ऐसा घटे, आप लोगों तो उठ करके आत्महत्या कर लो, आप लोगों को लगे कि संसार में रहना मुश्किल हो गया। लेकिन कमला उस सम-, संवादों को सुन करके सोचने लगी, कितना विषाद युक्त जीवन हो गया एक निर्ग्रंथ गुरु की इस तरीके की उपेक्षा और उपहास करने से। अंदर से काम करके वो वैराग्य को प्राप्त हुई। उसको लगा कि वैराग्य के अलावा तो इस सृष्टि पर अब कोई भी मेरा रक्षक नहीं है। क्योंकि उसको सब समझ में आ गया था। कमला मुनि महाराज को छोड़ करके उज्जैनी नगरी में बसंत तिलका के घर पहुंच गई।
बसंत तिलका के घर में पहुंची तो बसंत सेना और बसंत तिलका दोनों ने देखा, माँ और बेटी ने दोनों ने देखा कि एक नव युवती कन्या जो है, स्त्री अपने मस्तक पर सौंदर्य और सौभाग्य के सारे चिन्ह अंकित करके और कोठे के अंदर प्रवेश कर गई। बसंत तिलका से रहा न गया, वो पूछ बैठी कि आप कौन और यहाँ क्यों आई हैं? यहाँ तो पुरुष आते हैं, महिला का यहाँ पर क्या काम है? बोले, मुझे आपके बच्चे वरुण से काम है। और वह जो कमला नाम की स्त्री थी, जो धनदेव की पत्नी बन चुकी थी इस भव में, वह यहां पर पहुंच करके वरुण का पालना धीरे धीरे झुलाने लगी। वरुण को ध्यान से देख रही है और पीछे का सोच रही है, पीछे का सोचती है कि क्या हो गया, मैं इसकी मां हूं और मेरी मां से ये पुत्र पैदा हो गया। उसके संतानों में संबंधों की कैसी कथा बनी। तो वो कमला जो स्त्री थी, वो कमला वरुण का पालना झुला रही थी। पालना झुला करके वरुण से कहती है, क्या कहती है देखो, तुम मेरे पति के पुत्र होने से तुम मेरे भी पुत्र हो। बिल्कुल सही बात है कि मेरे पति का पुत्र है तो मेरा भी पुत्र है। अब पति की दो पत्नियां भी हो सकती हैं। वरुण से संबंधों की कैसी कथा है कि तुम मेरे पति के पुत्र होने के कारण तुम मेरे भी पुत्र हो और मेरा भाई है धनदेव, उसके पुत्र होने से तुम मेरे भतीजे हो। क्योंकि भाई का पुत्र है तो हमारा भतीजा बना। फिर कहते हैं तुम्हारी और मेरी माता दोनों की मां एक है, दोनों की माता एक होने के कारण तुम मेरे भाई हो। उस पुत्र को, पुत्र बेचारा खेल रहा है, कमला आंसू बहा रही है और आंसू बहा करके संबंधों का व्याख्यान कर रही है कि तुम्हारी और मेरी मां एक है और दोनों की मां एक होने के कारण तुम मेरे भाई लगे। धनदेव का छोटा भाई होने के कारण तुम मेरे देवर हो गए। उसके बाद कहती है धनदेव मेरी माता बसंत तिलका का पति है। धनदेव ने मेरी मां बसंत तिलका से संबंध बनाए, तो ब-, धनदेव मेरी ब-, मां बसंत तिलका का पति है, इसलिए धनदेव मेरा पिता हो गया। कितना आश्चर्य है, एक गलत संबंध बनने से कितने सारे अनैतिक नाते एक व्यक्ति के साथ जुड़ गए। फिर आगे कहती हैं कि उसके भाई होने के नाते तुम मेरे काका लगे।
फिर मैं बसंत तिलका की सौत हो गई, क्योंकि मेरी माँ का पति और मेरा पति एक हो गया, धनदेव दोनों का पति हो गया, तो मैं, मेरी बसंत तिलका मेरी सौत हो गई, अतः धनदेव मेरा पुत्र हो गया, पति ही पुत्र का रूप में संबंध बन गया। फिर आगे कहती हैं कि बहुत अच्छे से कहती है, तुम उसके भी पुत्र हो, इसलिए तुम मेरे नाती हुए, पौत्र हो गए। ये छह नाते तो कमला ने उस वरुण पुत्र के साथ जोड़ दिए। फिर छह नाते जो हैं वहां से हटकर के बसंत तिलका के साथ जुड़ते हैं। कैसे जुड़ते हैं आप देखिए। बसंत तिलका का पति होने से के कारण धनदेव मेरा पिता हो गया, क्योंकि मेरी माँ का पति है तो मेरा पिता हो गया। अब मेरा पिता हो गया, अतः तुम मेरे काका हो और धनदेव तुम्हारा भी पिता है। तुम मेरे काका हुए और धनदेव मेरा पिता हुआ, अतः वह मेरा दादा है। दादा तो है ही, साथ ही साथ वो मेरा पति भी है। अब पति होने के साथ उसकी और मेरी माता एक है, धनदेव की माँ एक है और मेरी माँ भी वही है, धनदेव की माँ भी वही है, तो धनदेव मेरा भाई हो गया। अब धनदेव मेरा भाई हो गया, मैं बस वैश्या बसंत तिलका की सौत हूं और उस वैश्या का यह वह पुत्र है, अतः धनदेव मेरा भी पुत्र हो गया। बहुत शांति से संबंधों के कथानक को आंख बंद करके समझने का प्रयास करिएगा। जब कभी गुरुदेव साधु जीवन में वैराग्य को पैदा करने के लिए बारह भावना का चिंतन करने के लिए कहते हैं, वे सोलह कारण भावनाएं तो तीर्थंकर प्रगति का बंद कराती हैं, लेकिन बारह भावनाएं मनुष्य का वैराग्य स्थिर करने के लिए माता के समान कार्यकारी होती हैं। उसमें ये सब संबंध जब इनके चिंतन करते हैं, आदमी का हृदय, साधु का हृदय भी कांप जाता है। वो कहती है कमला नाम की कन्या स्त्री उस वरुण पुत्र से कि मैं वैसा बसंत तिलका की सौत हूं और ये बसंत तिलका का पुत्र है, अतः यह मेरा भी पुत्र है। वैसा मेरी सास है, मैं उसकी पुत्रवधी हूं, अतः और धनदेव वैसा का पति है, अतः वह मेरा, धनदेव मेरा ससुर हो गया। सोचिए, ससुर होने के बाद ये छह नाते तो धनदेव के साथ हो गए बंधुओं। अब आगे मेरे भाई धनदेव की पत्नी होने से, मेरा भाई भी है और मेरे भाई धनदेव की पत्नी होने से क्या हो गया, वह वैश्या मेरी भाभी हो गई। <laughs> क्या आश्चर्य है, है ना। अब भाभी हो गई, तेरे और मेरे दोनों के पिता, दोनों के पिता धनदेव हैं और वैश्या उसकी मां है, अतः वैश्या मेरी दादी हो गई। धनदेव की और तेरी भी माता होने से वो मेरी भी मां हो गई।
एकदम से नहीं समझ में आ रहा है। कान बंद करके, कान में कॉर्ड लगा करके और मेरे इस प्रवचन को आराम से सुनना, फिर पता चलेगा। मैं धनदेव की स्त्री हूं और वह मेरी उसकी माता है, अतः वो मेरी सास हो गई। इस तरीके से धीरे धीरे करके मेरे पति धनदेव की भार्या होने से वह मेरी सौत है और धनदेव मेरी सौत का पुत्र होने से मेरा भी पुत्र है। इस तरीके के 18 नाते उस वरुण से, उस धनदेव से और उस कमला के अपनी उस बसंत तिलका मां के साथ संबंध स्थापित हो गए। एक बार एक गलत संबंध क्या बना, संबंधों की सारी परिभाषाएं बदल गई। आज इन संबंधों की बदलती हुई परिभाषाओं को टीवी सीरियल्स के माध्यम से हमको सिखाया जाता है। हमको सिखाया जाता है जब गौतम किसी और से शादी करता है, फिर एक और शादी करता है, फिर घर में एक और पत्नी ले आता है, फिर दोनों पत्नी को एक साथ रहना पड़ता है, फिर गौतम गायब हो जाता है, फिर गौतम का बच्चा हो जाता है। ऐसे कैसे सीरियल हैं, कहानी घर घर की देखते हैं आप, कभी दूसरे सीरियल्स देखते हैं। इन सीरियल्स के माध्यम से हमारे अंदर के उस स्वभाव को लगातार बदलने का प्रयास किया जाता है। हमारा कम पेशेंस हमारे इस बड़ी-बड़ी कंपनियों के द्वारा बनाए गए इन संबंधों के सीरियल्स को देख करके हमारी धारणा ऐसी बन जाती है कि इस तरीके के संबंध हम भी स्थापित कर सकते हैं। फलतः परिणाम निकलता है जब हम किसी रील्स में, फेसबुक में या किसी इंस्टाग्राम में जब वो चीज़ देखते हैं कि किसी भाई बहन ने मिलकर के शादी रचा ली, हम सोचते हैं सामान्य बात है, लेकिन जब इस तरीके की आसमान घटना घटती है, उनका संबंधों पर दूरगामी क्या प्रभाव पड़ता है हमें कुछ पता नहीं चलता। कमला उस वरुण का झूला झुला रही थी, धनदेव वहां पर कमला को ढूंढते हुए आ गया। और जब कमले, कमला ने धनदेव से कहा कि इस तरीके से आपके संबंध होने से, ऐसा ऐसा होने से ये संतान, ये माँ, ये वैश्या, मैं और आप इस तरीके के संबंध के धनी हैं और पूर्व में हमारा आपका ऐसा संबंध था, धनदेव के पूरे शरीर से पसीना गिरने लगा। बार बार भगवान के सामने हाथ जोड़ करके वो माफी मांग रहा था कि कैसे मुझसे इस तरीके का पाप हो गया, कैसे मेरी दुष्प्रवृत्ति हो गई, कैसे मेरे तुमसे संबंध हो गए। एकमात्र उपाय बचा था आत्मकल्याण करने के लिए वैराग्य का। कमला, धनदेव, बसंत तिलका, ये तीनों के तीनों अणुव्रत को ग्रहण करके और धीरे से मोक्ष मार्ग में प्रवृत्त होकर के तप की गहराइयों में उतरते चले गए और साधना के अंतिम परिणाम में इन लोगों ने स्वर्ग की प्राप्ति कर ली। बंधु, ये 18 नातों की कथा है बंधु।
इन 18 नाथों की कथा में हमको भी देखना है कि किस तरीके से हमारे जीवन में किसका कैसा संपर्क है। हमको नहीं पता कि कौन सी स्त्री है जो रेड लाइट एरिया में जाकर के हम जिसके साथ भोग और उपभोग कर रहे हैं। हो सकता है वो पूर्व भव में हमारी माँ हो, बहन हो, पत्नी हो, पुत्री हो। इसलिए बार-बार जैन दर्शनकार के स्थापना करने वाले आचार्यों ने, भगवंतों ने सदार संतोष का व्रत दिया, स्त्री का व्रत दिया, पर स्त्री गमन का त्याग कराया कि तुम सदार संतोष का व्रत ले लो, एक स्त्री का व्रत ले लो। दो अलग-अलग व्रत हैं, एक सदार संतोष का, सदार संतोष के व्रत में आपकी दो, चार, पांच स्त्रियां भी हो सकती हैं, लेकिन आपको अपनी पांच स्त्री के अलावा दुनिया की किसी भी स्त्री को माँ, बहन और पुत्री के रूप में देखने का संकल्प जैन आचार्य प्रत्येक जैन गृहस्थ को कराते हैं। एक, एक स्त्री व्रत होता है कि एक बार मैंने किसी स्त्री से शादी कर ली, अब जीवन भर इसी स्त्री के साथ निर्वाह करूंगा। भाग्यवशात अगर ये मुझे छोड़ के चली भी जाती है, इसका देहावसान भी हो जाता है, तो भी मैं किसी भी कीमत में दूसरा विवाह नहीं करूंगा। ऐसा एक पत्नी व्रत और एक स्त्री व्रत, ये दो प्रकार के व्रतों की कल्पना के साथ, व्यवस्थाओं के साथ जैन दर्शन के श्रावक को बढ़ने का ऊपर मौका मिला। आपको अगर ये कथा समझ में आई हो तो इस कथा का अंतिम परिणाम अपने स्वदार संतोष व्रत की ओर आपका आकर्षण बढ़े और आप बाहर के व्यभिचार से बचने की कोशिश करें। इन्हीं भावनाओं के साथ अपने शब्दों को विराम देता हूँ। गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की।